आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि the number of real roots of equation, ये अपना इक्वेशन है, ठीक है, इसके नंबर ऑफ real roots कितने होंगे वो हमको बताना है, ठीक है। चलो तो देखो यहाँ पर क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स और प्लस में सिक्स, इसका क्या है, होल स्क्वायर है, ठीक है, और प्लस में कितना है, five times of x square plus में फाइव एक्स प्लस में सिक्स, और यहाँ पर किधर है, प्लस में सिक्स माइनस में x is equal to zero है। तो देखो हम क्या करते हैं ना, इसका स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है। तो हमको पता है कि a plus b plus c और इसका क्या होल स्क्वायर अगर हम कर रहे हैं तो ये वैल्यू कितनी होती है, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर प्लस में कितना टू ए बी प्लस में टू बी सी और प्लस में कितना टू सी ए के इक्वल, ठीक है। तो यहाँ से इसका स्क्वायर करेंगे तो देखो कितना आ जाएगा, एक्स के पावर में फोर और प्लस में फाइव एक्स का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस में सिक्स का स्क्वायर कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स, प्लस में टू ए बी तो टू इंटू फाइव कितना हो जाएगा टेन, और टेन इंटू में this x into x cube x square कितना हो जाएगा, टेन एक्स का क्यूब हो जाएगा, ठीक है। और प्लस में टू बी सी तो पाँच दूनी दस छः साठ तो सिक्सटी और इंटू में एक्स हो जाएगा, ठीक है। और प्लस में टू सी ए चाहिए तो टू इंटू में सिक्स कितना हो जाएगा ट्वेल्व इंटू में एक्स स्क्वायर, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, और इधर अंदर मल्टीप्लिकेशन करके लिख देते हैं तो ये हो जाएगा फाइव एक्स स्क्वायर और, और प्लस में कितना ट्वेंटी फाइव एक्स हो जाएगा, ठीक है, और प्लस में कितना हो जाएगा थर्टी हो जाएगा, और प्लस में सिक्स और माइनस में एक्स इज इक्वल टू कितना जीरो, ठीक है। तो चलो सबको एक साथ लिख लेते हैं। तो एक्स के पावर में फोर प्लस में एक्स का क्यूब बस यही है तो टेन एक्स का क्यूब लिख लेते हैं, ठीक है। और प्लस में देखो एक्स स्क्वायर का टर्म यहाँ ट्वेंटी फाइव है, ये है ट्वेल्व है और कितना है ये फाइव है, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव प्लस में कितना ट्वेल्व और प्लस में कितना फाइव, तो ये आता है मेरा फोर्टी टू के इक्वल, तो ये हो जाएगा मेरा फोर्टी टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब देखो एक्स का टर्म देख लेते हैं, तो देखो सिक्सटी है और ट्वेंटी फाइव एक्स है, ठीक है। तो सिक्सटी प्लस में ट्वेंटी फाइव तो ये तो आता है एट्टी फाइव, तो ये हो जाएगा एट्टी फाइव, और यहाँ देखो माइनस में एक्स भी तो है, तो एट्टी फाइव माइनस में वन वो कितना हो जाएगा अपना एट्टी फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया एट्टी फोर एक्स हो गया, ठीक है। चलो अब कांस्टेंट में क्या बचा है, देखो थर्टी सिक्स बचा है और ये थर्टी बचा है और प्लस में सिक्स बचा है, तो thirty six into thirty six plus में थर्टी सिक्स कितना हो जाएगा टू सेवेंटी टू, तो seventy two is equal to zero. तो ये हो गया हमारा फाइनल इक्वेशन, ठीक है। अब देखो हम Descartes rule of sign change, Descartes rule, Descartes rule of sign change, इसके हिसाब से देखते हैं। तो देखो ये इन्होंने कहा कि जितना मेरा साइन चेंज होगा ना इक्वेशन में, अगर मुझे पॉजिटिव रूट चाहिए, ठीक है, तो पॉजिटिव रूट चाहिए तो जो मेरा एफ एक्स गिवन है उसमें हम देख लेंगे कि साइन चेंज कितना है, ठीक है। तो number of, number of sign change, number of sign change ये इक्वल हो जाएगा number of, number of positive roots के, ठीक है। चलो तो देखो यहाँ से इसमें से कहीं भी साइन चेंज हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब नो पॉजिटिव रूट, ठीक है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि नो पॉजिटिव रूट्स आए हैं, ठीक है। चलो अब नेगेटिव रूट्स अगर देखना है तो, तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि एफ ऑफ माइनस में एक्स में देखते हैं, ठीक है। उसी में देखो number of sign change equal to number of negative root हो जाएगा वहाँ पर, ठीक है। इसमें तो number of sign change, sign change ये हो जाएगा कितने, नंबर ऑफ नेगेटिव रूट्स के, ठीक है। चलो तो एफ ऑफ माइनस एक्स निकाल लेते हैं। तो देखो एफ ऑफ माइनस में एक्स ये हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एक्स के पावर में फोर, ये तो माइनस में एक्स के पावर में फोर करूँगा तो एक्स के पावर में फोर ही आएगा, ठीक है। यहाँ पर देखो माइनस में एक्स का क्यूब करूँगा तो ये हो जाएगा माइनस आ जाएगा बाहर, तो माइनस में टेन एक्स का क्यूब हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पर आ जाएगा देखो माइनस में एक्स का स्क्वायर करेंगे तो भी यही आएगा, तो ये हो जाएगा फोर्टी टू एक्स स्क्वायर ही रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर देखो एक्स की जगह माइनस एक्स रखेंगे तो ये हो जाएगा माइनस में एट्टी फोर, माइनस में एट्टी फोर एक्स और प्लस में कितना सेवेंटी टू, ठीक है। ये हो जाएगा मेरा एफ ऑफ माइनस में एक्स। तो यहाँ पर देखो साइन कहाँ से कहाँ चेंज हो रहा है, ये एक यहाँ पर साइन चेंज हुआ, एक यहाँ पे साइन चेंज हुआ, एक यहाँ पे हुआ और एक यहाँ पे हुआ, ठीक है। तो कितने साइन चेंज हुए, ये चार साइन चेंज हुए, इसका मतलब कि number of negative roots, negative roots ये कितने हो गए, फोर होंगे, ठीक है। तो ये देखो फोर नेगेटिव रूट्स यहाँ गए और फोर ये जो रूट्स आते हैं ना ये आते हैं हमारे रियल नंबर, ठीक है। तो फोर ये यहाँ देखो मैक्सिमम पावर कितनी है, फोर ही है, और इसके नेगेटिव रूट सारे के सारे कितने आ गए, फोर ही आ गए। तो जितने पावर मैक्सिमम होते हैं उतने ही रूट आते हैं ना, तो सारे के सारे रूट्स क्या होंगे इसके रियल होंगे, ठीक है। और वो क्या होंगे, सारे के सारे नेगेटिव होंगे, और कितने नंबर में होंगे, फोर होंगे। और हमसे पूछा क्या गया था, वही नंबर ऑफ रियल रूट्स, तो वो कितने हैं, फोर है, ठीक है। तो होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।